क्या आप भी मेरी तरह लेफ्ट ओवर चीज़ों से कुछ नई रेसिपीज़ बनाना ट्राई करते हैं? अगर करते हैं ना तो ये रेसिपी बिल्कुल आपके लिए ही है। यहाँ पर मैंने बनाया Chocolate Dessert. यकीन मानिए ये डिलीशियस सा डेजर्ट जो है वो आपको फज का भी टेस्ट देगा और डेजर्ट तो डेजर्ट है। Welcome back to Exotic Dine, this is me Swati. और आज हम बनाने जाएँगे एक Chocolate Dessert. इस Chocolate Dessert को बनाने के लिए मैंने Leftover cake लिया है। यहाँ पर मेरे पास थोड़ा केक बच गया था तो उसको यूज़ में लेकर के हम ये Chocolate Dessert बनाएँगे। तो इसको मैंने हाथ से ही ऐसे ही क्रम्बल कर लिया और ये बहुत जल्दी आसानी से हाथ से क्रम्बल हो गया। और इसके साथ मैंने इसके अंदर थोड़ा सा बटर मिक्स किया। ये मेल्टेड बटर है। आप अपना जो केक है उसमें कितना मॉइस्चर है उसके अकॉर्डिंग बटर डालिएगा। यहाँ पर मैंने दो से तीन चम्मच बटर मिक्स किया है। और अब एक बॉक्स के अंदर मैंने बटर पेपर को लगा दिया और उसके बाद बटर पेपर की लाइनिंग देने के बाद जो केक के क्रम्बल थे उनको अच्छे तरह से प्रेस कर दिया। यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा बटर इसमें अच्छी तरह होना चाहिए, वरना जब हम इसे बाहर निकालेंगे तो ये अच्छी तरह से निकल नहीं पाएँगे। और इसको बस उस बॉक्स को बंद करके थोड़ी देर के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया। और यहाँ पर मैंने मिल्क चॉकलेट ली है क्योंकि हमारा केक डार्क था तो उसके साथ कॉम्बिनेशन में मैंने मिल्क चॉकलेट ली है। आप चाहें तो ये चेंज कर सकते हैं अपने केक बचे हुए जो केक है उसके अकॉर्डिंग। और यहाँ पर इसको हम डबल बॉयलर पे मेल्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी गर्म ले लिया है और इसको मेल्ट करने के लिए रख दिया है। और अब जब तक ये मेल्ट होती है तब तक जो हमारा Leftover cake से जो हम फज बनाने वाले हैं या डिलीशियस सा डेजर्ट बनाने वाले हैं, आप कुछ भी कह लीजिए, उसको थोड़ा healthy बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने chocos लिए हैं और cornflakes जो हम रेगुलर यूज़ में लेते हैं, और उसी के साथ में मैंने मुरमुरा या puffed rice जिसे बोलते हैं वो लिया है। और इनको हम थोड़ा सा मिक्सी में चर्न कर लेंगे। इसको सिर्फ पल्स पे चर्न किया, हमको एकदम बारीक चूरा नहीं करना है, थोड़ा ऐसा ही रखना है मोटा इसको। और उसके बाद तो एक तरफ हम देख लेते हैं हमारी चॉकलेट कैसे मेल्ट हुई है। तो चॉकलेट भी अब मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। मैं आपके लिए हमेशा ऐसी टेस्टी रेसिपीज़ लाती रहती हूँ। अगर आपको ये सब पसंद है तो प्लीज़ इस चैनल को like, share और subscribe करिए। और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टा और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो ये जो चॉकलेट थी वो भी अब मेल्ट हो गई है, तो इसके अंदर अब थोड़ी सी क्रीम मिला देते हैं। यहाँ पर मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है, आप अगर चाहें तो फ्रेश क्रीम भी मिक्स कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा कर्डल सा लगेगा, लेकिन उसके बाद ये आसानी से मिक्स हो जाएगी। और अब हमने जो cornflakes का चूरा बना करके रखा था उसको भी अंदर हम इसको मिला देंगे और हल्के हाथ से इसको फोल्ड कर देंगे। अब ये जब अच्छी तरह से फोल्ड हो जाएगा तो उसके बाद हमने जो फ्रिज में सेट होने के लिए केक रख लिया था तो ये देखिए एकदम अच्छी तरह सेट हो गया है। इसके ऊपर हम ये जो chocolatefudge बनाया है उसको स्प्रेड कर देंगे और इसकी एक अच्छी सी लेयर लगा करके हम इसको अच्छी तरह से प्रेस करेंगे। बस यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि आपको प्रेस बहुत अच्छी तरह करना है, क्योंकि जब ये लास्ट में निकलेगा तो ये एकदम अच्छे से क्यूब्स में कट करके बाहर आ जाए। और अब इसको मैं गार्निश करूँगी। यहाँ पर मैंने थोड़े से फ्लेक्सेस लिए हैं जो कि वाइट चॉकलेट के हैं और उसके साथ में डार्क चॉकलेट के हैं। इनको मैं इसके ऊपर थोड़ा स्प्रेड कर दूँगी, तो ये जो कलरफुल सा डेजर्ट है ये वैसे ही अच्छा लगने लगेगा। और यहाँ पर मैंने एप्रिकॉट को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया था, तो उस एप्रिकॉट को भी इसके ऊपर मैं थोड़ा सा डाल दूँगी। और अब ये सब जब डल जाएंगे तो वापस एक बार इसको मैं वापस प्रेस कर दूँगी। और प्रेस करने के बाद में इस बॉक्स को बंद करके हम एक दो घंटे के लिए फ्रिज के अंदर रख देंगे। और अब ये देखिए फ्रिज से मैं इसको बाहर निकाल रही हूँ। अब ये पूरी तरह से सेट हो गया है, एकदम आपको थोड़ा हार्ड लगने लगेगा, लेकिन हमने इसके अंदर क्रीम डाली थी तो ये क्रीम के कारण हार्ड भी है और सॉफ्ट भी है, तो ये बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर लगेगा और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। और अब इसके हम पीसेस कट कर लेते हैं। यहाँ पर मैं इसके पीसेस थोड़े बड़े कट कर रही हूँ। और अब देखिए ये टेस्टी सा डेजर्ट के पीसेस जो हैं वो बन कर के बाहर आ गए हैं। देखिए नीचे की तरफ इसमें केक दिखाई दे रहा है और ऊपर की तरफ हमने जो चॉकलेट और क्रीम का लेयर लगाई थी वो बहुत ही टेस्टी लग रही है। मैंने आपसे बोला था ना कि इसको अच्छे तरीके से प्रेस कीजिएगा, आपसे तो मैंने बोल दिया, लेकिन शायद कॉर्नर की तरफ से मैंने खुद अच्छी तरह से प्रेस नहीं किया था, तो थोड़ा सा जो केक का पोर्शन था वो बाहर निकल आया, इसलिए आप अच्छी तरह से ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और इस Chocolate Dessert में आप जो चाहें वो वेरिएशन दे सकते हैं। आई होप आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, तो एंजॉय कीजिए।